मशहूर कॉमेडियन सुनील ग्रोवर का आज यानी तीन अगस्त को जन्मदिन है। कभी गुत्थी बनकर, कभी डॉक्टर मशहूर गुलाटी तो कभी संतोष भाभी बनकर फैंस का मनोरंजन किया। टीवी से लेकर BOLLYWOOD तक का सफर करने वाले सुनील ग्रोवर की राह आसान नहीं थी। शुरुआती समय में सुनील ग्रोवर को काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। आपको जानकर हैरानी होगी कि सुनील ग्रोवर की पहली कमाई सिर्फ पाँच सौ रुपये थे। इसका खुलासा खुद सुनील ग्रोवर ने किया था। सुनील का जन्म 3 अगस्त 1977 को हरियाणा के एक छोटे से गांव में हुआ था। उन्हें बचपन में फिल्में देखने का बहुत शौक था। वो अमिताभ बच्चन और शाहरुख की फिल्में देख उनकी तरह बनने का सपना देखते थे। कहा जाता है कि जब सुनील नौवीं क्लास में थे तब उनके पापा उन्हें तबला बजाना सीखने के लिए भेजने लगे। वहीं जब सुनील बड़े हुए तो फिल्म थिएटर में काम करना चाहते थे। सुनील ग्रोवर ने एक बार अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर अपनी निजी जिंदगी से जुड़ा एक किस्सा साझा किया था। उन्होंने लिखा था, मैं हमेशा से एक्टिंग और लोगों का मनोरंजन करने में अच्छा था। मुझे याद है कि जब मैं बारहवीं क्लास में था तब मैंने ड्रामा प्रतियोगिता में भाग लिया था, जिसे देखकर वहां आए चीफ गेस्ट ने मुझसे कहा था कि मुझे इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए क्योंकि ये दूसरों के साथ अन्याय होगा। इसके बाद मैंने थिएटर की ट्रेनिंग ली और मैं मुंबई आ गया, लेकिन कुछ महीनों तक मैंने सिर्फ पार्टी की। मैंने अपनी बचत के पैसे लगाकर पास के एरिया में घर रेंट पर लिया। मैं उस वक्त सिर्फ पाँच सौ रुपये कमाता था, लेकिन मुझे यकीन था कि मैं जल्द ही सक्सेसफुल बन जाऊंगा। उन्होंने आगे लिखा था, मुझे जल्द ही एहसास हो गया कि यहाँ मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे जैसे कई लोग हैं जो अपने शहर के तो सुपरस्टार हैं, लेकिन यहाँ सिर्फ एक स्ट्रगलर हैं। जल्द ही मेरी आमदनी के सारे रास्ते बंद हो गए और मैंने अपने पापा को याद करते हुए सोचा कि मैं अपने सपनों को ऐसे तो नहीं जाने दे सकता हूँ। मैंने काम करना शुरू किया। मुझे टीवी में काम करने का ऑफर मिला, लेकिन समय पर नहीं पहुंच पाया तो मुझे रिप्लेस कर दिया गया। इसके बाद मैंने वॉइस ओवर का काम शुरू किया और मुझे एक रेडियो में काम करने का भी मौका मिला। ये शो दिल्ली से चलता था, लेकिन ये वायरल हो गया और फिर पूरे देश में इसे प्रसारित किया गया।
सुनील ने लिखा था, मैंने रेडियो और टीवी से जुड़े कई काम किए और फिर मुझे गुत्थी का किरदार मिला। इसकी वजह से मैं घर घर में मशहूर हो गया। मुझे याद है कि एक बार मैं लाइव स्टेज शो कर रहा था। लोग मेरे लिए चिल्लाने लगे, हूटिंग करने लगे। मुझे लगा किसी और के लिए ये लोग चिल्ला रहे होंगे, लेकिन वहाँ सिर्फ मैं ही था। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये सब मेरे लिए था। मुझ जैसे लड़के को ये सब पाने में बहुत वक्त लगा। बता दें कि sunil Grover kapil sharma के साथ कॉमेडी नाइट्स विद कपिल में गुत्थी और द kapil sharma show में डॉक्टर मशहूर गुलाटी के किरदार में दर्शकों का मनोरंजन करते थे। लेकिन सुनील और कपिल की दोस्ती 2017 में टूट गई। इसके बाद कपिल और सुनील अलग-अलग शो करने लगे। sunil Grover ने अपने करियर की शुरुआत साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में फिल्म प्यार तो होना ही था से की थी। इसके बाद Sunil Grover the legend of Bhagat Singh, Main Hoon Na, Ghajini, Zila Ghaziabad, Gabbar is back, Baaghi और भरत में नजर आए हैं।